गुड मॉर्निंग एवरीवन। आज का हमारा नया टॉपिक है मल्टी पॉइंट कटिंग टूल के अंदर ड्रिल। ड्रिल क्या होता है? ड्रिल क्या होता है? ड्रिल भी एक मल्टी पॉइंट कटिंग टूल होता है। आज हम इसको स्टडी करेंगे। तो ड्रिल क्या होता है बेसिकली? ड्रिल क्या होता है कि अगर हमें किसी मटेरियल में, किसी पदार्थ में कोई होल करना हो, कुछ छेद करना हो, तो हम ड्रिल का यूज़ करते हैं, ड्रिलिंग मशीन का यूज़ करते हैं। तो हम क्या करते हैं इसमें कि जो ड्रिल मशीन होती है उसके आगे एक टूल लगाते हैं जिसको हम क्या बोलते हैं, ड्रिल बोलते हैं या बर्मा बोलते हैं। तो हम उसको लगाकर फिर ड्रिल ऑपरेशन को परफॉर्म करते हैं। ठीक है। ड्रिलिंग मशीन आपकी बहुत टाइप्स की होती है। जैसे हम आज जो पढ़ेंगे वो हम पढ़ेंगे आपकी सेंसिटिव या बेंच ड्रिल मशीन। सेंसिटिव या बेंच ड्रिल मशीन आज हम लोग पढ़ेंगे। ये स्क्रीन पे आपको फिगर दिखाई दे रही है, ये है आपकी सेंसिटिव या बेंच ड्रिल मशीन की फिगर। इसको हम देखते हैं क्या है आप यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जो है सबसे नीचे की तरफ दिया हुआ है आपको बेस, ये बेस होता है ये वाला। इसके साइड में ऊपर की तरफ ये पिलर है जो मैंने ये रेड पेन से किया हुआ है। इधर ये घूर्णी मेज है। उसके बाद इधर राइट हैंड साइड में ऊपर की तरफ मोटर है। ऊपर ये स्टेप पुली लगी हुई है, दो स्टेप पुली लगी हुई है। और एक तो लगी है, देखिए, एक तो ये मोटर के ऊपर लगी हुई है, दूसरी लगी हुई है ये वाली स्टेप पुली कहाँ लगी हुई है, स्पिंडल के ऊपर। स्पिंडल कौन सा है, ये वाला, ये है आपका स्पिंडल। स्पिंडल के नीचे क्या लगा हुआ है, चक लगा हुआ है। और ये जो है बड़े वाला, इसको मैं दूसरे कलर से कर देता हूँ। जो ये है, ये है आपका फीड हैंडल, जो मैंने येलो से किया है, इसको हमने बोला है फीड हैंडल। ठीक है। ऊपर की तरफ ये है वी पट्टा लगा हुआ है, वी बेल्ट लगी होती है इसमें। तो ये इसके एलिमेंट होते हैं इस मशीन के। तो चलिए देख लेते हैं कि क्या कहता है ये। इसमें क्या होता है कि जो बेस होता है ये इसका आपका कास्ट आयरन का बना होता है। जो बेंच ड्रिल मशीन है इसमें जो बेस होता है आपका कास्ट आयरन का बना होता है। और इस मशीन से हम टेन एम एम, दस एम एम तक के छेद हम जो है कर सकते हैं। क्या होता है इसका, देखिए, जो ऊपर ये पिलर लगा होता है, पिलर पर क्या होता है, ये एक हैंडल लगा होता है। उस हैंडल से आगे घूर्णी मेज लगी होती है ये वाली। जो ये घूर्णी मेज है, इसको मैं कलर चेंज कर देता हूँ। ये घूर्णी मेज है, ठीक है। तो क्या होता है, जो ये पिलर है ये वाला, इस पर जो हैंडल लगा हुआ है, ये जो हैंडल है, इसको हम घुमा कर, इस हैंडल को हम रोटेट करते हैं, घुमा सकते हैं। तो ये जो घूर्णी मेज है ये किसी भी एंगल पे रोटेट हो सकती है, इस पिलर के चारों तरफ ये घूम सकती है। इस घूर्णी मेज के ऊपर क्या लगा होता है, इस घूर्णी मेज के ऊपर लगा होता है आपका ये स्लॉट कटे होते हैं। ये जो मेज है, इसके ऊपर क्या कटे होते हैं? टी स्लॉट कटे होते हैं। ये इसलिए कटे होते हैं कि ताकि आप इसके अंदर कोई भी जो वर्क पीस है, जिसके अंदर आपको ड्रिल करना है, उसको आप इसके अंदर फंसा सकें और with the help of attachment आप इसको इसको कस के और ड्रिल को परफॉर्म कर सकें। तो ये लगा होता है इसलिए। ऊपर साइड में मोटर लगी होती है। मोटर के ऊपर ये स्टेप पुली लगी होती है, ये वाली, और इसी के लेफ़्ट हैंड साइड में एक स्टेप पुली और होती है जो कि वी बेल्ट से कनेक्ट होती है। ये वी बेल्ट है आपका। ठीक है तो जब मोटर ऑन होता है तो क्या होता क्या होता है कि ये पुली घूमती है, जिससे मतलब वी बेल्ट की हेल्प से पुलियाँ घूमती है तो ये पुली घूमेगी राइट हैंड साइड वाली तो लेफ़्ट साइड वाली भी घूमेगी। जब ये रोटेट होगी तो ये जो स्पिंडल है ये भी रोटेट होगा। ठीक है, स्पिंडल रोटेट होगा तो इसमें जो चक लगा हुआ होता है, जिसके अंदर हम, इस चक के अंदर हम क्या करते हैं, जो ड्रिल बिट होता है उसको हम लगा देते हैं और वो ऑपरेशन को परफॉर्म करता है। यानी कि जो वर्कपीस होता है उसके अंदर वो उसको होल कर देता है। तो क्या होता है, जो ये हैंडल होता है, ये क्या ये क्या काम करता है, इस हैंडल की हेल्प से हम फ़ीड को प्रोवाइड करते हैं। यानी कि जो आ, ये जो अरेंजमेंट है, ये वाला, जो ये वाला अरेंजमेंट है पूरा, ये वाला, ये क्या होता है, इस हैंडल की सहायता से ये नीचे भी आ सकता है और ऊपर भी जा सकता है। ठीक है, जितना हमें फ़ीड देना होता है उतना इस हैंडल को जो ऑपरेटर होता है वो घुमाकर इसको नीचे ले आता है यहाँ तक, और उसके बाद वो जितना भी ड्रिल करना होता है उसको ड्रिल करता है और उसके बाद इस हैंडल को वो घुमाकर ऊपर की तरफ़ ले आता है। ठीक है, तो ये काम होता है इसका जो फ़ीड हैंडल होता है। अच्छा, इसको सेंसिटिव मशीन भी कहा गया है। वो इसलिए कहा गया है कि जो ऑपरेटर होता है, जो ऑपरेटर होता है वो हाथ से फ़ीड देता है, यानी कि हाथ से फ़ीड के कारण जो ऑपरेटर होता है उसको यह पता चलता है कि जो जो ड्रिल है वो किस तरह से छेद कर रहा है, और यदि ऑपरेटर यह आभास करता है कि ड्रिल ठीक कार्य नहीं कर रहा है या छेद नहीं कर रहा है तो वह इसको निकाल लेता है। तो इस आभास के आधार पर ही इस ड्रिल मशीन को हम सेंसिटिव ड्रिल मशीन भी कहते हैं। इस मशीन की जो स्पीड होती है वो three hundred three thousand R P M होती है या उससे अधिक भी हो सकती है। तो ये होती है आपकी सेंसिटिव या बेंच ड्रिल मशीन। इस तरीके से ये आपकी वर्क करती है। अभी हम इस वीडियो में इतना ही देखेंगे। नेक्स्ट वीडियो में हम नेक्स्ट टाइप की आपकी जो ड्रिल मशीन होती है उसको स्टडी करेंगे। Okay, thank you.